तो दोस्तों आज अपने पास है महिंद्रा की XUV seven double O M X variant. हमें ऑन रोड गाड़ी पड़ी है, ये पड़ी है सोलह लाख हज़ार। बाकी भाई इतने प्राइस में अगर आपको five seven seater, not five seater, seven seater एक अच्छी खासी एक्सयूवी मिल जाती है एसयूवी गाड़ी, तो इससे ज़्यादा अच्छी बात क्या होगी। Hello and Ram Ram to all my YouTube family. तो दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Subodh The Wanderer पे। और आज हम एक और गाड़ी अपने साथ लेके आए हैं भाई, गाड़ी का कंप्लीट वॉक अराउंड देंगे। और I think बहुत से लोगों की चाहत है, चॉइस है इस गाड़ी को ख़रीदना, तो मैंने सोचा क्यों ना आपको इस गाड़ी के बारे में बताया जाए। तो दोस्तों आज स्टार्ट करते हैं अपनी नई गाड़ी के साथ एक वॉक अराउंड। तो दोस्तों आज अपने पास है महिंद्रा की XUV seven double O M X variant. तो दोस्तों इस गाड़ी में हमें मिल जाता है two point O litre petrol engine with six speed manual transmission, और जो कि ये प्रोड्यूस करता है भाई 197 bhp का पावर और 380 न्यूटन मीटर का torque. I think petrol engine के लिए भाई काफ़ी अच्छी पावर है ये, और मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ये गाड़ी आपको मिलती है। और इस गाड़ी की अगर लेंथ, ब्रेथ एंड विड्थ की बात करें तो वो आप चेकआउट करो दोस्तों, यहाँ आपको मिल जाएगी। और ग्राउंड क्लियरेंस मैं बता दूं भाई 200 mm की ग्राउंड क्लियरेंस इस गाड़ी में होती है। ऑल्दो ये बहुत अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस है, और अंदर आप बैठोगे ना तो भाई एक फील आती है कि अच्छी खासी ऊंची गाड़ी में बैठे हो। तो दोस्तों बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल के बारे में। सबसे पहले गाड़ी के फ्रंट में बात करें तो हमें मिलते हैं भाई सिक्स स्पोक्स की ग्रिल, और सेंटर में हमें मिल जाता है महिंद्रा का लोगो। बाकी भाई हेडलाइट्स की हम बात करें तो हेडलाइट्स हमें इसमें हेलोजन हेडलाइट्स मिलती है, और जो टर्न इंडिकेटर्स हैं अपने वो यहाँ देखने को मिल जाते हैं। ऑल्दो अगर नीचे हम बात करें इस स्पेस के बारे में तो ये स्पेस बेसिकली होता है फॉग लैम्प्स के लिए, तो बेस मॉडल है इसलिए फॉग लैम्प्स इसमें कंपनी अवेलेबल नहीं कराती है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल के बारे में। सबसे पहले भाई साइड प्रोफाइल में आते ही गाड़ी का जो दिखता है वो जाती है नज़रें टायर की तरफ। तो इसमें हमें 17 इंचज़ के व्हील मिलते हैं with profile of 235 by 65। और देखने में आपको लगेगा भाई थोड़ी सी फील देगा ये अलॉय वाली, बट एक्चुअली ये व्हील कैप देते हैं, बेस मॉडल है इसलिए, बट जो दूर से फील आती है ना वो बहुत बढ़िया आती है। तो दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं ओ की, इसमें हमें मिलता है भाई manually adjust O R V M, actually foldable, ये मैनुअली फोल्डेबल मिलता है, बट आप इसको इलेक्ट्रिकली एडजस्ट अंदर से कर सकते हैं दोनों साइड के। हाँ, एक चीज़ और दिखा देता हूँ भाई मैं, इसमें आपको ब्लैक शाइन वाला एक कलर देखने को मिलता है जो वाइट के साथ ना बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन जा रहा है, तो ये भी एक प्रीमियम फील दे रहा है गाड़ी में। नेक्स्ट बात करते हैं हम भाई रूफ रेल्स की, तो इसमें हमें कंपनी फिटेड रूफ रेल्स मिल जाती है गाड़ी में, और ये एक बहुत बढ़िया फीचर है यार, ये मतलब बेसिक मॉडल में ना हर कोई देता नहीं है, तो रूफ रेल्स लोग बाहर से इंस्टॉल कराते हैं और उसमें क्या होता है ना गाड़ी में ड्रिल कर देते हैं बाहर से आफ्टर मार्केट इंस्टॉल कराने में, तो ये चीज़ एक अच्छी है कि आपको कंपनी फिटेड रूफ रेल्स मिल रही है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों गाड़ी की बैक प्रोफाइल के बारे में। तो दोस्तों बैक प्रोफाइल में आते ही सबसे पहले आप देखिए तो इसमें हमें मिल जाता है भाई रेगुलर एंटीना, और अपना जित ये स्पॉइलर है, ये इंटीग्रेटेड स्पॉइलर है गाड़ी का, कोई एक्स्ट्रा नहीं लगवा रखा है, ये भी कंपनी फिटेड है भाई, तो ये भी एक प्रीमियम फील देता है गाड़ी में। बाकी इसमें पीछे ब्रेक लाइट्स आ जाती हैं। हाँ, इसमें हमें आपको बेस मॉडल होने की वजह से इसमें वाइपर या वॉशर देखने को नहीं मिलता है, बट प्रैक्टिकली इतना भाई उसका यूज़ भी नहीं होता है। नेक्स्ट बात करते हैं तो इसमें हमें तो दो सेंसर देखने को मिल जाते हैं, जिससे भाई बैक करने में काफ़ी हेल्पफुल रहती है गाड़ी में, और स्टेपनी वगैरह भाई जो है वो नीचे मिल जाती है। बाकी यहाँ से हम बूट को ओपन कर सकते हैं, बूट ओपनिंग के लिए अपने पास यहाँ पे एक छोटा सा बटन दे रखा है। और इसमें हमें देखने को मिल जाती है भाई एलईडी ब्रेक लाइट्स। ऑल्दो जो हेडलैम्प्स है वो हेलोजन मिलते हैं, बट ब्रेक लाइट्स जो है हमें भाई कहीं ना कहीं एलईडी मिल जाती है, तो ये भी एक बढ़िया फीचर मिल जाता है गाड़ी में, एड ऑन मिल जाता है एक तरह से। बाकी ये अपना XUV700 की जो है बैचिंग देखने को मिल जाती है पीछे। तो दोस्तों बात कर लेते हैं अब गाड़ी के इंटीरियर प्रोफाइल के बारे में। तो सबसे पहले हमें भाई इस तरह की कुछ चाबी मिलती है, ये अपना ऑन ऑफ का फीचर मिल जाता है, और ये बूट ऑपरेशन का फीचर, इससे हम बूट ओपन कर सकते हैं। तो भाई गाड़ी को करते हैं अनलॉक और चलते हैं सबसे पहले अंदर की तरफ। सबसे पहले इसमें हमें मिलता है भाई की से स्टार्ट करने का ऑप्शन, पुश बटन नहीं है जैसे कि मैंने आपको बताया, ये बेस मॉडल है भाई। और इसमें हमें मिल जाता है सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और एक प्यारा सा ब्यूटीफुल सा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भाई पूरा। और एट इंच का इसमें टच हमें डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जिसमें हमें एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले का फीचर भी मिल जाता है भाई। बाकी ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है इस तरह का, ये आपने सिमिलर है भाई अपना स्कॉर्पियो जैसा, राइट में स्पीडोमीटर है, ये आरपीएम मीटर, और बीच में ये अलग अलग आप इसमें इंफॉर्मेशन देख सकते हो यार। और इसका सारे जितने भी इसकी ऑपरेशन है वो होते हैं यहाँ से, राइट साइड में यहाँ से हम इसको ऑपरेट कर सकते हैं, ट्रिप ज़ीरो वगैरह जो करते हैं। और साथ में ये अपना हेडलाइट सेटिंग के लिए भाई, और सबसे प्यारा एक बार ओवरऑल चेक करो यार आप व्यू। हमें इसमें ड्यूअल टोन के साथ अपना ये डैशबोर्ड देखने को मिलता है भाई। ये ब्लैक और बीच की बहुत तगड़ा कॉम्बिनेशन है और यहाँ हल्का सा सिल्वर लाइनिंग है जो इसको और भी एनहेंस कर रही है बढ़िया। तो दोस्तों ये हमें एट इंचज़ का डिस्प्ले देखने को मिलता है with four speakers in doors and one centre speaker. तो टोटल फाइव स्पीकर्स मिल जाते हैं और भाई इनकी साउंड क्वालिटी ना वाकई में बहुत बढ़िया है। और उसके नीचे हमें मिल जाता है मैनुअल एसी अपना कंट्रोल्स ये सारे एसी के, और उसके नीचे हमें मिल जाती है यहाँ पे स्टोरेज, और साथ में यहाँ एक यूएसबी चार्जिंग पॉइंट और एक छोटा सा यहाँ बहुत ही ना मतलब छोटा स्पेस है बट भाई काफ़ी यूज़फुल स्पेस है। आप यहाँ पे इजीली अपना फ़ोन रख सकते हो, चार्जिंग के लिए करना हो या वैसे रखना हो या कोई आपको अपना कार्ड वगैरह रखना हो वो भी इजीली रख सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्टोरेज की अगर मैं बात करूँ ना, ये आपको दो ग्लास होल्डर्स मिल जाते हैं और आर्म रेस्ट में देख लो भाई कितनी स्टोरेज है, काफ़ी स्टोरेज मिल जाती है। बाकी इसमें आपको मिलते हैं भाई नॉर्मल सीट्स मिल जाती हैं। बाकी ये कंपनी फिटेड सीट कवर हैं तो देखने में आपको फील काफ़ी अच्छी आ रही होगी यार, बिल्कुल बकेट फिट सीट कवर हैं ये सारे। और गेट पे हम बात करें अगर ड्राइवर साइड पे, यहाँ पे हमें चारों पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। ये लॉक अनलॉक का फीचर मिल जाता है भाई यहाँ पे। और जो साइड ओ आर वी एम अपनी है, इसमें यहाँ से आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हो दोनों साइड के, बट ये फोल्डेबल जो है वो मैनुअली है जैसा कि मैंने आपको बताया था। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं अपनी सेकंड रो के बारे में भाई। सेकंड रो में जैसे ही आप लोग बैठते हो ना भाई, तो सबसे पहले आप देखो लेग रूम कितना अच्छा ample amount of leg room मिल जाता है। ये सीट हालांकि मैंने अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर रखी है भाई, उसके बावजूद भी अच्छा खासा लेग रूम मिल जाता है। और हेड रूम देखोगे भाई तो अच्छा खासा हेड रूम भी मिल जाता है। और आप इजीली आप इसमें ना तीन लोग आराम से बैठ के जा सकते हो। तो इसमें हमें सेंटर रो में भाई एक ये यूएसबी चार्जिंग स्लॉट भी मिल जाता है। और यहाँ पे हमारा एक छोटा सा ये कह सकते हो आप फ़ोन रखने के लिए होल्डर टाइप बना रखा है, तो ये काफ़ी प्रैक्टिकल लगता है यार। लास्ट XUV 700 की अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी उसमें भी मैंने दिखाया था, तो ये मुझे काफ़ी प्रैक्टिकल चीज़ लगती है यार इस गाड़ी के बारे में। बाकी अपना सेकंड रो में वेंट्स मिल जाते हैं भाई एसी के, ऑल्दो यहाँ कोई कंट्रोलर नहीं मिलता है फ़ैन का आपको, बट हाँ वेंट्स ज़रूर देखने को मिल जाते हैं। और भाई यहाँ पे अपना ये मिल जाता है सेकंड रो में आर्म रेस्ट, और इसमें अंदर कप होल्डर भी। अभी ऑल्दो गाड़ी ये न्यू है भाई, तो ऑनर जो है इनके उन्होंने अभी तक ये खोला नहीं है, सीट कवर्स अपना पन्नी वन्नी लगा के रखे हुए भाई। नई गाड़ी की फील जो है मतलब आप समझ सकते हो भाई, लोगों को मतलब हर जल्दी से हर कोई मतलब गंदी नहीं करना चाहता, इसलिए अपना कवर करके रखा हुआ है। अब चलते हैं थर्ड रो में और एक बार चेकआउट करते हैं थर्ड रो के बारे में। बाकी एक सेकंड रो में आपको भाई यहाँ पे ना ये ऊपर लाइट्स देखने को मिल जाती है, और ये लाइट एक्चुअली थर्ड रो में कहीं नहीं है, तो यहाँ पे आपको सनरूफ नहीं मिलती, इसलिए इस गाड़ी में सेंटर में दे रखी है। और लाइटिंग की मैं बात करूँ तो ये सफिशिएंट है भाई लाइटिंग, क्योंकि आगे भी देखने को मिल जाती है और यहाँ सेकंड रो में भी, तो ये पूरी गाड़ी के हिसाब से बहुत सफिशिएंट लाइट है। तो दोस्तों अब चलते हैं गाड़ी की थर्ड रो में।
ऑल तो भाई थर्ड रो मैं जैसे कि कहता हूँ <laughs> प्रैक्टिकल नहीं है भाई। यहाँ अगर हम आ जाते हैं तो लेग स्पेस की बात करूँ भाई मैं, लेग स्पेस बिल्कुल नहीं है। देखो मेरी नी जो है ये गाड़ी में अड़ चुकी है पूरी तरह, क्योंकि ये हल्की सी हमने रिक्लाइन भी कर रखी है। और बाकी भाई ये है कि अगर छोटे बच्चे हैं ना आपके साथ, तो छोटे बच्चे यहाँ थोड़ी बहुत दूर जाना हो तो इजीली बैठ के जा सकते हैं। बाकी बड़े के लिए हिसाब से तो भाई बिल्कुल नहीं है। हेडरूम भी आप देख सकते हो, ऑलमोस्ट मेरा जो सिर है वो टच हो चुका है ऊपर। थर्ड रो में यहाँ एक चीज़ अच्छी है भाई कि आपको यहाँ पे एसी वेंट्स देखने को मिल जाते हैं विद स्पीड कंट्रोलर। जो हमारा फ़ैन होता है उसके फ़ैन स्पीड कंट्रोलर यहाँ आपको मिल जाता है। और उसके साथ साथ यहाँ ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी मिल जाता है विद कप होल्डर। तो मतलब फैसिलिटी तो इन्होंने बैक साइड में पूरी दे रखी है भाई XUV 700 में महिंद्रा वालों ने। बट यहाँ पे वही है कि बड़े लोग नहीं बैठ सकते भाई, बच्चों के लिए ये। और आप इधर भी देखेंगे भाई, यहाँ भी आपको कप होल्डर मिल जाता है और विद एसी वेंट्स। तो ये चीज़ बहुत अच्छी है दोस्तों इसमें कि अगर थर्ड रो में बच्चे भी बैठे हैं ना तो सफोकेटिंग फील नहीं होगा, क्योंकि एसी वेंट्स अवेलेबल है। ये काफ़ी गाड़ियों में नहीं होते भाई, तो थर्ड रो के हिसाब से ये एक प्रैक्टिकल चीज़ है। तो दोस्तों अब बात करते हैं बूट स्पेस की गाड़ी की। जब आप थर्ड रो भाई ओपन कर लेते हो तो बूट स्पेस इतना ही देखने को मिलता है। इसमें आप हालांकि छोटे अपने दो ट्रॉली बैग्स आराम से इजीली प्लेस कर सकते हो। हाँ, लेकिन अगर अगर आपकी थर्ड रो की ज़्यादा यूज़ नहीं है तो आप इसको डाउन करके भाई अच्छा खासा बूट स्पेस इसमें जो है वो जनरेट कर सकते हो और इजीली काफ़ी बैग्स इसमें आ सकते हैं। बाकी अपना यहाँ पे नीचे भाई अपने जो टूल्स वगैरह हैं, ये अपना जैक और पाना वगैरह वो सब जो है वो यहाँ मिल जाता है इजीली। और इसी के जस्ट नीचे यहाँ से स्टेपनी गाड़ी के नीचे है, जिसको आप अंदर से ही खोल के निकाल सकते हो। और इसमें एक चीज़ अच्छी चीज़ मिल जाती है भाई कि आपको जो थर्ड रो की बैक रेस्ट है ना, ये भी रिक्लाइन करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये मैक्सिमम एंगल है जिस पे आप रिक्लाइन दोनों सीटों को ये रिक्लाइन कर सकते हो। तो इससे यह है कि बच्चे जो भी बैठेगा पीछे वो इजीली बैठ सकता है बच्चा। हाँ, इसके बाद लेकिन आप यहाँ बैग वगैरह ज़्यादा नहीं रख सकते, ये डिसएडवांटेज भी है। तो दोस्तों अब गाड़ी के फाइनल प्राइसिंग और Safety features की बात कर लेते हैं। इस गाड़ी में हमें मिलते हैं टू एयरबैग्स और ब्रेक्स की बात करें हम तो चारों हमें डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और टू एयरबैग्स मिलते हैं with five star NCAP rating. तो कहीं ना कहीं भाई गाड़ी काफ़ी सिक्योर है इन टर्म्स ऑफ सेफ्टी। अब बात करते हैं भाई गाड़ी के प्राइसिंग के बारे में। तो ये जो हमें ऑन रोड गाड़ी पड़ी है ये पड़ी है सोलह लाख पिचहत्तर हज़ार की। बाकी भाई इतने प्राइस में अगर आपको five seven seater, not five seater, seven seater एक अच्छी खासी XUV मिल जाती है एसयूवी गाड़ी, तो इससे ज़्यादा अच्छी बात क्या होगी।
और भाई XUV 700 जैसा कि गाड़ी के बारे में कंपनी क्लेम करती है, mileage के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो कंपनी ने कहा है कि तेरह चौदह तक की mileage गाड़ी देगी आराम से, बट अभी जो ओनर ने हमें एक्चुअल बताया है वो गाड़ी दे रही है नौ दस की mileage सिटी में। ऑल दो अभी हाईवे पर रन हुई नहीं है गाड़ी भाई, नई गाड़ी है तो चली नहीं है, तो जैसे जैसे उनको भाई एक्सपीरियंस होगा तो हम भी कोशिश करेंगे वो एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करेंगे। तो ये था भाई हमारे आज का गाड़ी का XUV 700 M X model के बारे में। बाकी इस वीडियो को करते हैं दोस्तों यहीं एंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and Ram Ram.